Welcome Dream School online classes class tenth chapter five. Chapter five का नाम आपका अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो आपका कैसी है एक सीरीज दी होगी तो अर्थमेटिक होगी, एपी में दी होगी सीरीज, तो इसके बारे में अपन लोग डिस्कस करते हैं। चैप्टर फाइव में दिया है हम लोग। देखिए डेलू, देखिए इस पैटर्न में जैसे आपको क्या होता है, आप छत में जाते हैं ऊपर एक यानी क्रम से एक सीरीज से जाते हैं, one by one one by one करके जाते हैं, क्रम से जाते हैं। उसी तरह की एक सीरीज दी होती है तो उसको सॉल्व करना है। तो देखिए इसको जैसे सॉल्व करते हैं तो कैसे सॉल्व करते हैं, <clears throat> जो आपके दिए होंगे टर्म दिए होंगे कैसे, one two three four and so one, ऐसे टर्म दिए होंगे, हंड्रेड हो गया, सेवेंटी हो गया, फोर्टी हो गया, टेन हो गया। इन बीच का देखिए कॉमन जो डिफरेंट होगा तो सेम होगा, सेवेंटी और इनके सभी बीचों का डिफरेंट जो है तो सेम होगा। तो आपकी इस तरह सीरीज होगी तो ए पी में कहलाती है इसको। जैसे ए लिखा है, A plus D, A plus two D, A plus three D, इस टाइप का यानी डिफरेंट होगा जिस सीरीज में होगा तो उसको हम लोग एपी यानी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की सीरीज कहते हैं, हमें समानता श्रेणियाँ कहते हैं। अब 5.1 में क्वेश्चन दिया है तो 5.1 में देखिए अपन लोग क्वेश्चन करते हैं। 5.1 में क्वेश्चन दिए हैं, आपको बताना है क्वेश्चन नंबर इधर क्या दिया है, ये दिया है, आपको बताना है कि इसमें इन नंबरों में यानी आपको वर्ड प्रॉब्लम इसमें बताना कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन होता कि नहीं होता। The taxi of the fare after of the each kilometre when when the fare यानी किराया लेती है पंद्रह रुपये, फिर आपको अगर फर्स्ट किलोमीटर के बाद क्या आती है एट रुपये प्रत्येक में एडिशनल एडिशनल करती है, ऐड करती है। तो आपको बताना कि ये किस तरह की है। तो देखिए आपका क्या दिया है, ये सीरीज दी हुई है, पंद्रह रुपये एक किलोमीटर है, पंद्रह एट लगता है, यानी आपको प्रत्येक किलोमीटर आठ रुपये ऐड करती जाती है। तो देखिए यहाँ पास क्या हो जाएगा, तो यहाँ भी हो जाएगा, यहाँ देखिए क्या हो जाएगा आपका, तो आप यहाँ पास ऐड करते जाएंगे तो देखिए ये टू करेंगे, ये fifteen, fifteen plus eight, fifteen plus क्या हो जाएगा टू इंटू एट और fifteen plus three into eight हो जाएगा। तो मीन्स फिफ्टीन देखा, ट्वेंटी थ्री देखा, थर्टी वन देखा, थर्टी नाइन, यानी आपका देखिए एक सीरीज बन रही। तो आप लोगों को सीरीज बन जा बना देना। तो आप लोगों को इस तरह की सीरीज लिख देना, जिसमें होगी तो आपको सीरीज एपी में दिए बना देना, जिसमें नहीं होगी तो नहीं बनाना आप लोगों को। देखिए सेकंड नंबर में दिया है तो आपका देखिए जो आपका ये दिया सेकंड नंबर, देखिए एक the amount of air present in the cylinder, एक सिलेंडर उसमें अमाउंट एयर होती है, आपको करना है कि आपका रिमूव करना वन बाई फोर है, ठीक है, तो इसमें नहीं बनेगी आपकी। तो आप लोगों को इसमें देखिए आप the the cost of the देखिए डिसीजन, तो आप लोगों को कर लेना है क्वेश्चनों को, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ क्या दिया, सेकंड दिया, write the first four term लिखना, फर्स्ट फोर टर्म लिखना एपी के, when with the first term A और कॉमन डिफरेंस दिया है, सीरीज का दो दिया, फर्स्ट टर्म दिया और क्या दिया है, डी दिया है। देखिए हमारी जो सीरीज होती है किस टाइप की होती है, ए ए प्लस डी होती है, ए प्लस टू डी होती है, ए प्लस थ्री डी होती है, इस टाइप की सीरीज हमारी होती है। तो हमारा यहाँ क्या दिया है, ए की वैल्यू दी है फर्स्ट में ए टेन दिया है और डी की वैल्यू क्या दी है आपकी डी की वैल्यू भी टेन दी है, ए फर्स्ट टेन हो जाएगा, ए की वैल्यू टेन रख दिया, डी की वैल्यू टेन रख दिया तो ट्वेंटी आ गई। ए की वैल्यू टेन रखा और डी की वैल्यू क्या है, टेन है, तो A two into ten thirty आ गई, दूसरा ट्वेंटी हो गई, तीसरी थर्टी और सर फोर्टी आ जाएगी। तो आपकी जो सीरीज आ जाएगी, फोर्थ टर्म निकालना सीरीज के, तो ये आपका फोर्थ टर्म आ जाएगी एपी के। इनके बीच का देखिए सभी में कॉमन डिफरेंस कितने का, टेन का है, इसमें भी देखिए टेन का कॉमन, सभी में टेन का कॉमन डिफरेंस है। तो आप लोगों को इस तरह की सीरीज लिख देना है, ठीक है। ये आपका रफ वर्क में बता रहा हूँ आपको, तो इस तरह आपको ये सीरीज लिख देना है, ठीक है। इसी तरह देखिए क्वेश्चन नंबर इसी में दिया है, एक जो आपका दिया है ए ए इक्वल भी दिया है, बी इक्वल और डी इक्वल दिया, तो उसमें आपको सीरीज जो बनेगी सेकंड में देखिए इस तरह की बनेगी, minus two minus D equal क्या दिया है आपका, जीरो दिया है, और ए इक्वल क्या दिया आपका, माइनस टू दिया है, तो माइनस टू में जीरो प्लस करेंगे माइनस करेंगे वही नंबर आएगा, ये आपकी सीरीज बन जाएगी इस टाइप की। ओके, तो आप लोगों की ये सीरीज हो जाएगी। इसी तरह का आपका देखिए एक और सीरीज दी हुई है, ए इक्वल क्या दिया आपका, फोर दिया है, डी इक्वल क्या दिया है, थ्री दिया है, A equal four and D equal क्या दिया आपका, माइनस थ्री दिया, वो सॉरी माइनस थ्री है, ठीक है, डी इक्वल। तो आप लोगों को फोर फर्स्ट आप टर्म आपका फर्स्ट ए जो होगा तो पहला टर्म होगा, और दूसरा क्या हो जाएगा, ए प्लस डी होता है दूसरा, तीसरा टर्म होता है ए प्लस टू डी, चौथा टर्म होता है ए प्लस थ्री डी। तो इस तरह आप लोगों को निकाल देना है, आपका ये सीरीज बन जाएगी four one minus two minus five, तो आपकी एपिक सीरीज हो जाएगी। तो आप लोगों को क्वेश्चन नंबर इसमें, किसमें क्वेश्चन नंबर आपको ये दिए हुए हैं क्वेश्चन नंबर, तो आप लोगों को कर लेना है। ये क्वेश्चन नंबर आपके दिए हैं थर्ड में, सेकंड के तो कर लिया, तो इनके सभी के निकाल देना, यानी जो टर्म है तो आगे वाले टर्म फोर्थ टर्म निकाल देना। अब थर्ड में कहता है four for the following series का कॉमन डिफरेंस निकालना हमको। देखिए जो हमारी सीरीज दी है उसमें हमको कॉमन डिफरेंस निकालना है, ठीक है। तो कॉमन डिफरेंस निकालने का फार्मूला आपका ए दिया है, आपका फर्स्ट टर्म ए कहलाता है, तो डी डी निकालने का फार्मूला ये है, तो आपको ये फार्मूला याद कर लेना है। D equal A two minus A one होता है, सेकंड टर्म में फर्स्ट टर्म माइनस कर देना है तो आपको कॉमन डिफरेंस आ जाएगा। Three one minus one minus three दी है, तो आपका देखिए ये फर्स्ट टर्म है तो A two minus A one करेंगे, A two minus A one करेंगे तो आपका कौन सा आ जाएगी, डी की वैल्यू आ जाएगी, तो डी इक्वल क्या आ जाएगा आपका, माइनस टू आ जाएगा। तो आपकी ये सीरीज हो जाएगी, सीरीज में डी की कॉमन डिफरेंस आ जाएगा, डी हो जाएगा, तो सीरीज में जो डी की वैल्यू आएगी वही लिख देना आपको, डी इक्वल क्या है, माइनस टू आ गया। ओके, तो आप लोगों ने कर दिया, ये डी की वैल्यू निकाल दिया। फिर आपका फोर नंबर में देखिए इसमें और क्वेश्चन है और आप लोग से बन जाए, जैसे देखिए इसमें दिया डी की वैल्यू निकालना है तो आपको क्या करना है, माइनस वन और क्या करना है प्लस फाइव, तो क्या आ जाएगा माइनस माइनस वन और प्लस फाइव करना है तो आपको यहाँ माइनस फाइव दिया है तो प्लस करेंगे माइनस माइनस सिक्स आ जाएगा इनके बीच का कॉमन डिफरेंस, तो इस तरह कॉमन डिफरेंस निकाल देना है। तो आपके कॉमन डी की वैल्यू निकालना है, डी की वैल्यू निकालने का फार्मूला आपका लिख देना, क्या होता है formula, A A two minus A one होता है।
अब क्वेश्चन नंबर फोर में कहता है which of the followings of the AP series में बताना, डी दिया है, डी निकालना है, ठीक है, और बताना और आगे के टर्म निकालना जो एपी में होंगे। देखिए फर्स्ट इसमें दिया है टू फोर एट सिक्सटीन, तो आपको जो क्वेश्चन दिया है टू फोर एट सिक्सटीन, तो ये सीरीज में देखना कॉमन डिफरेंस क्या सेम आता है। जो हमारी एपी की सीरीज होती है तो उनके बीच का कॉमन डिफरेंस सेम होता है। जैसे देखिए आपने इधर क्वेश्चन किया था एक, जो आपका टेन दिया था और ये कॉमन डिफरेंस टेन था, तो सीरीज आ रही थी टेन आ रही थी और क्या रहा था ट्वेंटी थर्टी फोर्टी, इस तरह की सीरीज है। कॉमन डिफरेंस क्या होगा इनके सभी बीच का जो डिफरेंट होगा टेन टेन का होगा, सभी में है टेन का, सभी में दिया है। तो हमको देखिए इसमें हमको पहले डी निकालना है, तो आपका ये ए वन ए हो जाएगा, ये ये A one A two A three. तो देखिए हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए first term second term minus करना है, सॉरी सेकंड टर्म से फर्स्ट टर्म माइनस करना है, तो टू आया फर्स्ट, इन दोनों के बीच का डिफरेंट क्या है टू है, इनके बीच का डिफरेंट क्या है आपका फोर है, इनके बीच का डिफरेंट एट है। देखिए हमारी सीरीज एपी में नहीं है तो इसका हो जाएगा आगे का टर्म नहीं आएगा, तो आप लोगों को इस तरह कर देना है। ओके, तो आपको ये बताना है कि इसमें एपी में है कि नहीं है, अगर होंगे तो आगे वाले टर्म निकालना, आगे वाले टर्म निकालने के लिए आप लोगों को प्लस करना है। तो मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन बता रहा हूँ आगे टर्म कैसे निकालते हैं। देखिए इसका आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ दिया है ten minus six minus two four two दिया है एंड सो ऑन, आपके और टर्म बताना है। तो देखिए आपका, देखिए इन दोनों के बीच में कॉमन डिफरेंस क्या दिया है फोर का है। तो देखिए ये इसमें के बीच में भी कॉमन डिफरेंस क्या है माइनस टू और प्लस सिक्स फोर का है। इसमें भी आपका देखिए कॉमन डिफरेंस क्या है फोर का है। तो आपके आगे वाले टर्म हो जाएंगे सिक्स होगा टेन होगा, ऐसे आपके आगे वाले टर्म आ जाएंगे। कौन कौन से टर्म होगा, आगे टर्म आएगा आपका, आगे टर्म आपके आ जाएंगे कौन कौन सा होगा आपका सिक्स होगा टेन होगा फोर्टीन होगा तीसरे टर्म। इसके आगे कौन सा हो जाएगा सिक्स आएगा टेन आएगा और फोर्टीन आएगा। तो आप लोग कर देंगे, निकाल लेंगे। तो इस तरह आप लोगों को ये आपको फाइव पॉइंट वन सॉल्व करना है। अगर कहीं प्रॉब्लम आती तो आप लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ओके, तो आप लोगों को चैप्टर फाइव पॉइंट वन कंप्लीट करना है। Okay, thank you.